कि हमारे काम जो आ रहा है, जो हम लोग की सुरक्षा कर रहा है, जो हमारे बच्चों की सुरक्षा कर रहा है, बच्चों को पढ़ाई लिखाई में एकदम आगे बढ़ाने की पूरी एकदम ज़ोर शोर से लगे हुए हैं, तो हम उनका सपोर्ट करेंगे। आने वाली मेरी जनरेशन अच्छी होगी उनके राज में। इन लोगों के राज में जनरेशन अच्छी नहीं। ये दिखा रहे हैं कि हम लोग बहुत अच्छे हैं, मुस्लिम हैं, तो ये मुस्लिम मुस्लिम के नहीं हैं, ये खुद ही एक वहाबी हैं और हम लोग वहाबी नहीं हैं। तो ये अगर हम उनके पास चले गए कि हम आपके आए हैं, हम सुन्नी हैं, तो वो हमको भी पसंद नहीं करेंगे। ये तो बस खाली दिखा रहे हैं कि हम मुस्लिम एक हैं, कोई मुस्लिम एक एक वो नहीं है।
आपका नाम है?
हुस्ना बेगम।
हुस्ना बेगम जी, ये आप भी एक मुसलमान हैं, ओवैसी जी भी मुसलमान हैं, तो कह रहे हैं कि मुसलमानों को इंतज़ार है मोदी योगी को हटाने का और उसके बाद हम हिंदुओं को मिल के देख लेंगे।
ये उनकी सोच है। ये अपनी जब अपनी कौम के नहीं है तो ये मोदी और योगी हिंदू मुस्लिम क्या करते हैं? ये उनकी सोच है कि हम सोचते हैं कि हम मुस्लिमों को अपने तरफ कर लेंगे। ये तो सुन्नी और वहाबी वाली किस्सा कर रहे हैं ना वो, कि अगर सारे मुस्लिमों को लेके चलते तो इसके पहले वो हरकत नहीं करते जो अभी तक वो खाली बयान पे बयान देते आ रहे हैं, मोदी योगी ख़राब है, मोदी योगी चले जाएंगे तो हम हिंदू मुस्लिम, ये हिंदू मुस्लिम का ये बखेड़ा बना के ये पार्टी लेवल से ये लोग का जो हरकतें हैं ये दिखा रहे हैं कि हम लोग बहुत अच्छे हैं, मुस्लिम हैं, तो ये मुस्लिम मुस्लिम के नहीं हैं, ये खुद ही एक वहाबी हैं और हम लोग वहाबी नहीं हैं। तो ये अगर हम उनके पास चले गए कि हम आपके आए हैं, हम सुन्नी हैं, तो वो हमको भी पसंद नहीं करेंगे। ये तो बस खाली दिखा रहे हैं कि हम मुस्लिम एक हैं, कोई मुस्लिम एक एक वो नहीं है। और बस ये जनता को भड़काना है, मुसलमानों को भड़का के बस दिखाना है कि मुस्लिम मेरे साथ में है, खड़े हुए हैं। और जब हमारे देश के प्रधानमंत्री ये सोच नहीं रखते हैं कि हिंदू मुस्लिम क्या है, कुछ नहीं है, तो ये चीज़ सोचे हम लोगों को भी रखनी चाहिए कि जब प्रधानमंत्री होके हमारे लिए अच्छा सोच रहे हैं, हर चीज़ अच्छी चीज़ें देते आ रहे हैं, बच्चों को एजुकेशन दे रहे हैं, हम लोगों को भी देख रहे हैं। आज हम लोग इतने शान से बाहर निकलते हैं, रात हो दस बज जाए, ग्यारह बज जाता है। आज ये हमारे मुख्यमंत्री की इतनी अच्छी यहाँ पे व्यवस्था हो गई है uttar pradesh में कि औरतें बेखौफ रात में भी बाहर निकलती हैं। इसके पहले जितनी भी सरकारें आई उतनी हम लोग बेखौफी से बाहर नहीं निकले हैं। और रह गया कि पर्दा, पर्दा हम लोग बुरखा नहीं ओढ़ते हैं, लेकिन इसी तरह निकलते हैं। अब ज़रूरी है कि बुरखा पहन के निकले तभी बुरखे वाले भी सेफ है और ना बुरखे वाले भी सेफ हैं, दोनों सेफ हैं।
इससे पहले नहीं थे क्या सुरक्षित?
इसके पहले कभी नहीं सेफ थे। इसके पहले आपने देखा होगा कितना बलात्कार हुआ, क्या-क्या हुआ। लड़कियां बाहर निकलना, शाम को जब सूरज ढल जाता था तो लड़कियां बाहर नहीं निकलती थी। लोग लड़कियों को घर में,
ये 2017 से पहले अखिलेश जी की सरकार में भी ऐसा था,
उसमें भी था, उसमें भी कितना ऐसा कांड हुआ जो उन्होंने छुपा दिया, दबा दिया। ये सरकार आई है, ये सारा ओपन हुआ, सब कुछ अगर होता है तो उस पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाती।
ओवैसी कह रहे हैं कि अभी तो हम वक्त ऐसा है कि हम मजबूर हैं, लेकिन हम जवाब देंगे।
उनके कहने से क्या होता है कि वो मजबूर है, वो दिखा रहे हैं कि हम मजबूर हैं, हम कुछ कर नहीं सकते, तो कुछ तो कर नहीं सकते, ये तो हकीकत है कि वो कुछ नहीं कर सकते, आज भी नहीं कर पाएंगे, कल भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये सरकार जाने वाली नहीं है, वो ख्वाब देखते रह जाएं। और ये सरकार किसी मुस्लिम हिंदू नहीं कर रही है, वो जो कर रहे हैं वो कर रहे हैं, वो वैसी जो इतना करना चाहे वो करें, लेकिन हम लोग तो साथ देंगे भाई। हमारे मुख्यमंत्री भी अच्छे हैं, हमारे प्रधानमंत्री भी अच्छे हैं, जो कि देश के बारे में भी सोच रहे हैं, जनता के बारे में सोच रहे हैं, पूरा uttar pradesh के बारे में भी सोच रहे हैं। तो हमारी सोच अच्छी है कि हम अपने देश के प्रधानमंत्री हों या मुख्यमंत्री हों, उनका साथ देंगे, लेकिन उनका साथ नहीं देंगे क्योंकि वो साथ नहीं दे रहे हैं, वो खाली हिंदू मुस्लिम का बरगला रहे हैं, वो अपनी जनता का, अपनी कौम में साथ किसी का नहीं दे रहे हैं, वो अपना है बस वहाबियों के साथ दे रहे हैं।
ये दिमाग में ये है कि सिर्फ एक कौम को लेके आगे चलना है,
वो खाली दिखा रहे हैं कि हम मुस्लिम एक है, मुस्लिम कोई एक नहीं है। आज हमारे यहाँ आइएगा, आपको पता चलेगा कि उनकी मस्जिद अलग है, उनकी मस्जिद या सुन्नी की मस्जिद अलग है, शिया की अलग है, वहाबी की अलग, सबकी अलग है। अगर एक रहती तो एक ही ना रहती, क्यों तीन बढ़ती? बढ़ती नहीं ना। तो जब एक है तो आप एक रहो ना, फिर क्यों उसको दिखा रहे हो तीन तीन? वो सब गलत बातें हैं।
तो ये मुसलमानों का जो मसीहा बनने की कोशिश कर रहे हैं ओवैसी जी, वैसा कुछ होने वाला है यूपी चुनाव में जो कोशिश कर रहे हैं ये कि सारे मुस्लिम वोट बैंक जो है वो मेरी तरफ आ जाए, और उधर Akhilesh Yadav भी कह रहे हैं कि मुस्लिम वोट बैंक तो हमारा है।
उन लोगों को कहने से कुछ नहीं होता, अगर रहता तो उसके पहले ही लोग सरकार उनकी जाती नहीं। अगर मुस्लिम उनके साथ रहते तो उनकी सरकार जाती नहीं, ये सरकार नहीं आती। तो जनता भी समझ चुकी है कि कौन हमारा साथ दे रहा है, कौन हमारा साथ नहीं दे रहा है। जनता अपने आप खुद ब खुद, चाहे मुस्लिम हो चाहे हिंदू हो, सब अपने प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री से।
कह रहे हैं ओवैसी की योगी और मोदी हमेशा नहीं रहेंगे, एक टाइम आएगा कि योगी जी चले जाएंगे मठ में और मोदी जी चले जाएंगे पहाड़ों पे, तो उस टाइम जनता क्या करेगी फिर?
ऐसा थोड़ी है कि भाजपा नहीं आएगी, भाजपा फिर आएगी। मोदी जी तो जाना ही है, जाना है। मोदी जी का भाई प्रधानमंत्री वाला जो है साठ साल का, वो तो खुद ही बोले थे कि उससे ज़्यादा एज वाले लोग नहीं रहेंगे जब वो हो जाएगा। तो अगर होगा तो, लेकिन तो कोई तो आएगा ना, आएगा तो भाजपा ही ना आएगी। तो हम इसको क्यों सोचे कि हाँ दूसरी सरकार आएगी? आएगी तो यही है कि काम इसी तरह हमेशा होता रहेगा, काम में कोई कमी नहीं आएगी, ये तो हम लोग जान रहे हैं, इसीलिए हम लोग उनको वोट देते हैं। हमारे काम जो आ रहा है, जो हम लोग की सुरक्षा कर रहा है, जो हमारे बच्चों की सुरक्षा कर रहा है, बच्चों को पढ़ाई लिखाई में एकदम आगे बढ़ाने की पूरी एकदम जोर शोर से लगे हुए हैं, तो हम उनका सपोर्ट करेंगे। आने वाली मेरी जनरेशन अच्छी होगी उनके राज में, इन लोगों के राज में जनरेशन अच्छी नहीं हो।
ओवैसी जी को क्या फ़ायदा मिलेगा इस बात का कि एक मुसलमान है और चुनाव में उतर रहे हैं, मतलब यूपी में, तो कुछ मिलेगा? मुस्लिम जाएंगे उनकी बातों से? कुछ ऐसे लोग भी हैं जिन पे असर होगा इस तरह की बातों का कि अब आ, अब समय आ गया है बदला लेने का हिंदुओं से।
ये उनकी सोच है, बस उन्हीं की बताए ना कि वही वहाबी लोग उनके साथ देंगे, बाकी और सुन्नी जमात के लोग साथ नहीं देंगे। ये सब चीज़ें उनकी है। यहाँ भी आएंगे चले जाएंगे यहाँ से, यहाँ सरकार अब उनकी बनने वाली नहीं है।
योगी राज जो है बन चुकी जो यहाँ सरकार, अब उनकी सरकार नहीं, क्योंकि सब सबकी एक सोच है, सब लोग यही चाहते हैं कि नहीं ये सरकार अच्छी है तो हम इनका सपोर्ट करेंगे, ये मेरा सपोर्ट करेंगे, ये मेरे लिए अच्छा सोचेगी, बाकी और किसी के लिए नहीं।
क्योंकि ये कहा जाता है कि जो योगी सरकार है वो सिर्फ हिंदुओं की बात करती है, मंदिर बनवाती है, ऐसा कुछ हमेशा विपक्ष की तरफ से कहा जाता है।
ये सब बातें गलत है। देखिए अभी यह विश्वनाथ मंदिर में इतना बड़ा उद्घाटन हुआ, सब कुछ हुआ, वहाँ मस्जिद है ना, उसको कोई टच किया? कोई टच नहीं किया।
लेकिन उसको भी तो कहा जा रहा है कि मस्जिद को ढक दिया गया है मंदिर के आगे।
नहीं नहीं, ढका नहीं गया है, मस्जिद उसी तरह है। अब गेट बाहर बनेगा, मस्जिद तो अंदर है ना, मस्जिद तो बाहर रोड पे नहीं ना थी, बाहर ना गेट बनाया गया है, उससे कोई दूर थोड़ी है कि हाँ मस्जिद को ढक दिया गया।
तो इसको लेके कोई नाराजगी नहीं है आपके समाज में कि हमारी मस्जिद को ढक दिया है मोदी जी ने?
कुछ ढका हुआ नहीं है। हम लोग देखे, हम लोग शुरू से देखते आ रहे हैं, बचपन से देखते आ रहे हैं, पहले तो मस्जिद दिखती ही नहीं थी, रोड पे भी नहीं दिखती थी। आज उसके बनने से थोड़ा आगे बढ़ेंगे तो मस्जिद दिख रही है, आ गई है सामने। लोगों का कहना है कि ढक दिया गया, ये सब गलत बातें हैं कि ढक दी गई।
अगर योगी राज और अखिलेश सरकार को देखें आप तो उसमें क्या अंतर क्या दिखता है आपको 2017 से पहले जो सरकार थी?
2017 से पहले आप तो पुलिस कर्मियों को देख लीजिए, उनकी हालत कितनी ख़राब थी। बेचारे वो लोग बैठे रहते थे जनता की मदद करने के लिए, उनको अपनी मदद मांगने के लिए कहाँ जाना पड़ता था। उनके कार्यकर्ता तो जाके घर में बवाल चौकी थाने पे उठा पटक करते रहते थे। वो सब चीज़ें अब ख़त्म।
ये अखिलेश राज की बात बता रही हैं।
ये अखिलेश राज की है, वो उनके यहाँ का यही था कि आप कहीं भी जाइए, किसी भी काम के लिए जाते थे तो अगर वहाँ काम नहीं होता था तो वहाँ सीधे अखिलेश को, हाँ भैया अखिलेश भैया को फ़ोन कर रहे हैं, ये होता।
बबुआ की चलती थी पूरी।
बस एकदम बबुआ की चलती थी। आज बबुआ चले गए।
तो बबुआ फिर वापस सपना भी देख रहे हैं ना आने का, 400 पार सीट लेके।
तो सपना देखे ना, सपना देखने को मना कौन किया है?
हाँ।
सपना देखते रहे, जो काम है इधर जो होता रहेगा वो होता रहेगा, उनके सपना देखने से कोई थोड़ी है।
तो आपने जो कहा कि पहले होता था कि अगर किसी भी काम के लिए आप जाएं तो जो बबुआ हैं या उनके लोग हैं उन्हीं के यहाँ फ़ोन लगता था और उन्हीं का काम होता था, और बाकी जनता फिर?
बाकी जनता बैठी रहती थी, चुपचाप बैठी रहे। जाएंगे तो घूस देना है, गरीब गया तो घूस देना है उसको, और कोई बड़ा चला गया तो उठा पटक करेंगे। तो उतने समय तो भाई
तो इस चीज़ में कोई अंतर आया है ये घूस वाले?
घूस वाला तो एकदम ख़त्म हो गया है, अब डायरेक्टली काम होता है, डायरेक्टली काम।
आप एकदम मतलब बोल सकती हैं कि ख़त्म हुआ है ये योगी सरकार में।
योगी सरकार में ये चीज़ें एकदम घूस, जितना घूस पेटी देते थे वो सब चीज़ें ख़त्म हो चुकी हैं अब, अब वो चीज़ें नहीं हैं।
और अगर ये गुंडागर्दी की बात करें, कहा जाता है कि Akhilesh Yadav के राज में या मुलायम सिंह थे तो गुंडा राज चला करता था, तो क्या है ये गुंडा राज? एक महिला होने के नाते मतलब कैसे देखती हैं आप उसको, क्या था उस समय और अभी कमी आई है उसमें या नहीं?
पहले तो रास्ता चलता लड़कियों को लोग छेड़ देते थे, भाई उनकी राज थी, कोई कुछ बोल नहीं पाता था।
तो उनके पार्टी से जुड़े लोग होते थे क्या ये?
लड़की उनके पार्टी से जुड़े लोग रहते थे, मतलब ये होता था कि अरे चलो कुछ नहीं होगा, मेरे साथ ये नेता है ना, थाना चौकी देख लेंगे, चलो कुछ नहीं होता है।
जो संभाल लेंगे।
संभाल लेंगे वो
नेताजी संभाल और वैसे भी नेताजी तो कहते हैं कि लड़कों से तो गलतियां हो ही जाती हैं।
हाँ, तो बस वही चीज़ वो लोग लेके चलते थे। आज ये चीज़ ख़त्म हो गई है। आज तो कोई नेता ये नहीं कह पाता कि चलो हम देख लेंगे, तुम कर लेना जो करते बने। तो ये सब चीज़ें ख़त्म हो गई हैं।
विपक्ष का एक मुद्दा है कि गरीबी बढ़ गई है, बेरोजगारी अपने चरम पर है, ये मोदी सरकार के आने के बाद से। तो क्या ऐसा लगता है आपको कि हाँ मतलब वाकई में सर, इस सरकार में महंगाई बढ़ी है और चुनाव में इसका असर दिख सकता है?
महंगाई बढ़ती रहती है, हर जब भी कोई आता है महंगाई बढ़ती है, ऐसा नहीं कि नहीं बढ़ी है। कोई भी सरकार आई सब में बढ़ी। जिस जिस लेवल से या जिस हिसाब से था उस हिसाब से महंगाई बढ़ती थी, उसी तरह आज भी बढ़ी है। और काम देखिए उसी तरह लोग कर रहे हैं। बेरोजगारी क्या, सबका धीरे धीरे जो जो काम इतने दिन से लॉकडाउन लगा था लोगों का चल रहा था, अब महंगाई भी बढ़ी है या काम बेरोजगारी भी है, तो अब जन मार्च तक ये जो राशन बांटेंगे सरकारी जो फ्री वाला है कंट्रोल से, तो वो सब जनता ही को ना दे रहे हैं। तो भुखमरी कहाँ हुई? हम लोगों ने यूपी में देखा था लॉकडाउन के समय इतना इतना सामान बांट रहे थे लोग, देखने को आप लोग देखती तो बोलते कि हाँ कितना बांट रहे हैं। यहाँ कोई ये नहीं था, खाना बना के लोग बांटते, जनता भी जैसे कि कोई कोई संपन्न है तो वो भी दे रहा था, सरकार द्वारा जो मिल रहा था मिल रहा था, लेकिन जनता भी उसमें मदद कर रही थी। तो जब अच्छा है तभी ना जनता भी मदद कर रही है, लोग खुद ही कर रहे थे हमको सामान देना है।
तो इससे पहले भी तो राशन वाला ये दिया जाता था, वितरण होता था राशन का, तो उसमें कोई अंतर आया कि पहले की सरकारों में क्या मिलता था और अभी?
पहले में कुछ कहाँ मिलता था, सब तो बंद हो चुका था। और अभी जो बंद हुआ था, अभी देखिए अभी प्रधानमंत्री निकाले हैं ना कि अब तेल भी मिलेगा, चीनी भी मिलेगी, दाल भी मिलेगा, चना भी मिलेगा, नहीं तो चावल और गेहूं मिलता था। तो अभी देखिए ये इस महीने से ये शुरू हो गया है, तेल भी मिल रहा है, चना भी मिल रहा है, दाल भी मिल रही है, चावल भी मिल रहा है। तो क्या बताइए क्या
और सबको मिल रहा है, कोई कितना भी गरीब हो, कुछ भी हो, उसको मिलेगा।
हाँ, जिसके पास कार्ड है उसको मिल रहा है सारा सामान, ऐसा नहीं कि नहीं मिल रहा। और जिसके पास कार्ड नहीं है, बनने वाला अभी सिस्टम नहीं चल रहा है, जब बन जाएगा तो उनको भी मिलेगा। और कितने लोगों का ऐसा है कि हम लोग ले जाके कंट्रोल से इसी तरह दिला देते हैं कि चलिए आप लोग भी दे दीजिए इन लोगों को थोड़ा, भाई देख लीजिए कि गरीब आदमी है।
तो अभी आप अपने जो आपके समाज के लोग हैं उनसे आपकी बातचीत होती होगी, तो महिलाओं की अभी पहली पसंद कौन है?
अभी अब तो महिलाओं की भी पहली पसंद है मोदी और योगी हो चुके हैं।
हाँ, मोदी और योगी बदलाव नहीं होने वाला है यूपी में।
हाँ, दोनों। नहीं, बदलाव नहीं होगा, सरकार यही रहेगी। हम्म, बदलाव नहीं आएगा।
और एक जो कहा जाता है कि ये मुस्लिम समाज जो है उसको डरा के रखती है बीजेपी, दबा के रखती है, जैसा ओवैसी ने भी बोला है कि वक्त अभी हमारा है, ऐसा है कि हम खामोश हैं, तो ऐसा कुछ है?
नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है।
डर है किसी तरह का इस सरकार से?
कुछ नहीं डर है, एकदम हम लोग बिंदास, एकदम बगैर डरे हुए रहते हैं, डरते नहीं हैं।
जो पहले अब पहले में अब में बहुत फ़र्क हो चुका है, अब सब खुश हैं, चाहे मुस्लिम हो चाहे हिंदू हो, औरतें तो और ज़्यादा खुश हैं। गैस का चूल्हा मिल गया लोगों को कि हमें गैस मिल गई, शौचालय मिल गया, अब क्या चाहिए। घर बनाने के लिए पैसा दे रही सरकार और रोज़गार करने के लिए भी पैसा दे रही है। ऐसा नहीं कि वो नहीं दे रही है, वो भी दे रही है कि आप रोज़गार करिए, समूह में पैसा आ रहा है भाई, औरतों का समूह बन रहा है, उनको भी दिया जा रहा है कि आप भी कुछ काम करिए, समूह में आके बैठ के करिए। तो कहाँ से हम कह दें कि औरतें को साथ नहीं हो रहा है या किसी को बेरोज़गार किया जा रहा है, समूह द्वारा सारा काम किया जा रहा है।
ठीक है, धन्यवाद।